Amitabh Bachchan के जलसा एंड Sharukh khan के Mannat किसी भी क्रेजी सिनेमा फैन के लिए मुंबई की दो मोस्ट आइकॉनिक प्लेसेस है। हर दिन स्पेशली संडे या फिल्म रिलीज के आसपास यहाँ हजारों फैंस की भीड़ रहते हैं। बात करते हैं Mannat की, जिसकी एक्चुअल उम्र है 100 सालों से ज्यादा। जी हाँ, ये महल राजा विजय सेन का हुआ करता था और ये तकरीबन नाइनटीन्थ सेंचुरी के एंड में बनाया गया। 1914 में ये महल एक फेमस पारसी फैमिली ने खरीद दिया। Sharukh khan ने 2001 में Mannat खरीदा था। ये स्टोरी तो आप सबको मालूम ही है कि उस समय शाहरुख काफी डेस्परेट थे Mannat खरीदने के लिए और कम अमाउंट में दो तीन फिल्में उन्होंने एक साथ साइन किया था उस वक्त। Mannat की एक्चुअल नाम था Villa Vienna. Throughout last century Mannat की ओनर थे बॉम्बे की एक फेमस पारसी फैमिली। बॉम्बे की फेमस आर्ट क्यूरेटर कीको गांधी इस पारसी फैमिली से बिलोंग करते थे और ये विला उस वक्त बॉम्बे की फेमस आर्टिस्ट लोगों का हब हुआ करता था। एक्चुअली इस प्रॉपर्टी के दो हिस्से थे, विला वियना जो कीको गांधी के इन लॉस को मिला था, वही जमीन के ऊपर बाजू में दूसरा विला था किकी मंजिल जो कीको गांधी के खुद का विला था। विला वियना बाद में Sharukh khan ने खरीद लिया और उसका नाम हुआ Mannat. दूसरा पार्ट किकी मंजिल अभी भी वहां पर है और इन दोनों में ही काफी सारे फिल्मों की शूटिंग हुई है लास्ट 60 और 70 इयर्स में, इंक्लूडिंग Sharukh khan के खुद के फिल्म और वो भी Mannat खरीदने से पहले। तो आइए देखते हैं फेमस 9 फिल्मों के वो पोर्शंस जो वियना विला यानी Mannat में शूट हुई है। नंबर 9, 1959 में बनी राज कपूर के अनारे फिल्म के फेमस सॉन्ग किसी की मुस्कुराहटों पे। इस गाने के कुछ पोर्शंस बिगिनिंग और एंड के Mannat के सामने शूट किया गया था, तो यह सिलसिला बहुत पुराना है। नंबर 8, 1970 में राजेश खन्ना और शर्मिला टैगोर की फिल्म सफर में फिरोज खान का जो पैलेस जैसा घर दिखाया गया था, उस घर के जो आउटसाइड व्यू थी वो थी कीको गांधी के किकी मंजिल। उसके बाजू में सेम प्रॉपर्टी में आप वियना विला देख सकते हो, जिसके सामने अनाड़ी फिल्म का शूट हुआ था, वही है Mannat. नंबर 7, 1973 राजेश खन्ना और शर्मिला टैगोर की क्लासिक राजा रानी। उस फिल्म में राजेश खन्ना एक चोर बने थे और वो आंधी रात को एक घर लूटते हैं, वही घर था Mannat. Number 6, cut to 1988, Tezaab, another cult film. इस फिल्म में माधुरी दीक्षित के जो पैलेस जैसा घर दिखाया गया वो इन रियलिटी Mannat थी। 1973 के बाद काफी रेनोवेशन हुई और तेजाब में Mannat की जो फ्रंट लुक थी वही Mannat का प्रेजेंट डे लुक है। नंबर 5, 1989 में रिलीज हुई राख, जिसमें थे आमिर खान एंड सुप्रिया पाठक। इस फिल्म के कई सीन्स Mannat में दिखाए गए। राख अनिल कपूर की तेजाब से इंस्पायर्ड थी। नेचुरली तेजाब की तरह राख के सीन्स भी Mannat में शूट हुआ। नंबर 4, 1992 में बनी अंगार। इस फिल्म में कादर खान और नाना पाटेकर का जो घर दिखाया गया था वो असल में Mannat था। फिल्म के शुरू के काफी शॉट्स Mannat में शूट हुआ था। नंबर 3, 1994 में रिलीज हुई बॉम्बे फिल्म के फेमस सॉन्ग हम्मा हम्मा शूट हुआ था वियना विला यानी Mannat के अंदर। नंबर 2, Rajnikanth के सुपरहिट फिल्म बादशाह। इस फिल्म के एक फाइट सीक्वेंस Mannat के बाहर शूट किया गया था।
And finally number one, 1997, the most iconic one, Sharukh Khan के खुद के फिल्म यस बॉस, जहां पे शाहरुख बनते हैं एक सिंपल मिडिल क्लास एडुकेटेड लड़का जो मुंबई में आता है बड़ा आदमी बनने के लिए। उस मूवी के फेमस सॉन्ग चांद तारे तोड़ लाऊ सॉन्ग के कुछ पोर्शन Mannat के सामने शूट हुआ था, जिस गाने में Sharukh khan बंगला और गाड़ी का मालिक बनना चाहता है। इन रियलिटी चार साल बाद शाहरुख ने Mannat खरीद लिया था।
जो भी चाहूं
यहाँ पे रियल और रियल लाइफ एक हो गई।
वो मैं पाऊं।